श्री कृष्ण जन्माष्टमी की तैयारियां जोरों पर है। चारों ओर बाल गोपाल के जन्मदिन की ही उमंग देखने को मिल रही है। लेकिन इस बार कुछ और भी चीजें देखने को मिल रही है कि आखिरकार जन्माष्टमी का जो पर्व है वो किस तारीख को मनाया जाएगा, यानी कि 6 सितंबर को ये मनाया जाएगा या फिर 7 सितंबर को। और यही चीजें रक्षाबंधन के समय भी देखने को मिली थी कि आखिरकार रक्षाबंधन दो दिन की है या फिर एक दिन की। उसमें भी कुछ शुभ मुहूर्त आपको बताए गए थे कि किस समय आप राखी बांध सकते हैं। तो आज हम आपको जन्माष्टमी के बारे में बताएंगे कि कब जन्माष्टमी का पर्व आप मना सकते हैं, क्या इसका शुभ मुहूर्त है, कब से जन्माष्टमी शुरू होने वाली है, आखिरकार दो दिन त्योहार क्यों आ जाते हैं और अलग-अलग जो ज्योतिष है वो क्या-क्या इसमें कहते हैं, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि आखिरकार जन्माष्टमी की छुट्टी आपको कब होने वाली है। आपको बता दें कि इस साल जन्माष्टमी 6 और 7 सितंबर दोनों दिन मनाई जाएगी। ज्योतिषियों का मत है कि कृष्ण जन्मोत्सव 6 की रात ही मनाना चाहिए, क्योंकि इसी रात में तिथि नक्षत्र का वो ही संयोग बन रहा है जैसे द्वापर युग में बना था। वही द्वारिका, वृंदावन और मथुरा सहित बड़े कृष्ण मंदिरों में वैष्णव संप्रदाय के मुताबिक 7 तारीख को ये पर्व मनेगा। 7 और 8 की दरमियानी रात 12 बजे श्री कृष्ण का जन्मोत्सव होगा। ग्रंथों के मुताबिक ये भगवान कृष्ण का 5250वां जन्म पर्व है। अष्टमी तिथि 6 सितंबर को दोपहर करीब 3:30 बजे शुरू होगी। 7 सितंबर को शाम 4 बजे तक रहने वाली है। श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि की रात में हुआ था, इसलिए ज्योतिषियों और ग्रंथों का कहना है कि 6 को जन्माष्टमी मनाएं। 7 तारीख को सूर्योदय के वक्त अष्टमी तिथि रहेगी, इसलिए उदय तिथि की परंपरा के ही मुताबिक ज्यादातर मंदिरों में इसी दिन जन्माष्टमी मनने वाली है। इस लिहाज से देश के ज्यादातर हिस्सों में 7 सितंबर को ही जन्माष्टमी मनाई जाएगी। और आपको बता दें कि बनारस में 6 सितंबर को ही जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। आपको बता दें कि एक शास्त्री का कहना है कि व्रत और पर्वों की तारीख तय करने के लिए धर्म सिंधु और निर्णय सिंधु नाम के ग्रंथों की मदद ली जाती है। इन दोनों ही ग्रंथों में जन्माष्टमी के लिए कहा गया है कि जब आधी रात में अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र हो तब कृष्ण जन्मोत्सव मनाएं। 6 और 7 सितंबर की ही रात में कृष्ण जन्म पर्व मनाएं, क्योंकि शिवरात्रि और दीपावली की तरह जन्माष्टमी भी आधी रात में मनाए जाने वाला पर्व माना गया है। और जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि बनारस में 6 सितंबर को ही जन्माष्टमी मनाई जाएगी। आपको बता दें कि अष्टमी तिथि 6 को दोपहर 3:30 बजे से शुरू होगी, लेकिन अष्टमी तिथि के साथ रोहिणी नक्षत्र 6-7 की दरमियानी रात ही होगा। ये संयोग कृष्ण जन्म का माना गया है। 6 सितंबर को जब सूर्योदय होगा तब सप्तमी तिथि होगी। 7 को सूर्योदय के समय अष्टमी तिथि होगी, इसे उदया तिथि कहते हैं। कई मामलों में ज्योतिष गणना में उदया तिथि का महत्व होता है। इस लिहाज से 6 को सप्तमी तिथि और 7 को अष्टमी तिथि मानी जाएगी।
अब एक और सवाल सभी के मन में आया होगा कि ज़्यादातर जो त्योहार होते हैं वो दो दिन क्यों मनाए जाते हैं? शिवरात्रि का अगर हम पर्व देखें तो वो भी दो दिन ही मनाया जाता है, दीपावली भी दो दिन मनाई जाती है, साथ ही साथ इस बार जो रक्षाबंधन का त्योहार आया था वो भी दो दिन ही मनाया गया था। तो ऐसा क्यों होता है? आपको बता दें कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हिंदू पंचांग की तिथियां अंग्रेजी कैलेंडर के मुताबिक नहीं होती है। अक्सर तिथियां दोपहर या शाम से शुरू होकर अगले दिन तक होती है। जिस तिथि में दिन भर व्रत के बाद पूजन का महत्व होता है वो ज्यादातर उदया तिथि में मनाई जाती है। जिन तिथियों में रात की पूजा का महत्व ज्यादा होता है उनमें उदया तिथि का महत्व नहीं देखा जाता है। जैसे दीपावली में अगर अमावस्या एक दिन पहले शुरू हो गई हो तो अगले दिन उदया तिथि की अमावस्या की बजाय एक दिन पहले ही अमावस्या पर रात में लक्ष्मी पूजन भी किया जाता है। अब एक और सवाल कि आखिरकार जो जन्माष्टमी की छुट्टी है वो छह तारीख को होने वाली है या फिर सात तारीख को, और ज्यादातर बच्चों को इसका इंतजार रहने वाला है कि आखिरकार जो जन्माष्टमी की उनकी छुट्टी है यानी कि स्कूल की जो उनकी छुट्टी होने वाली है वो छह की होगी या फिर सात सितंबर की। तो सभी के लिए बता दें कि इस साल जन्माष्टमी का त्यौहार छह और सात सितंबर दोनों दिन मनाया जाएगा। ऐसे में अधिकतर शहरों में जन्माष्टमी की छुट्टी 6 सितंबर 2023 को है। हालांकि शहर के अनुसार छुट्टी की तारीख अलग भी हो सकती है, यानी कि यह आपके शहर में ही डिसाइड होगा कि कब आप इस पर्व को मनाने वाले हैं। जैसे मथुरा की यहाँ पर मैंने बात की थी तो 6 सितंबर को ही जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। हालांकि कुछ जगह पर 7 सितंबर को भी मनाया जाएगा। तो ये जगह के हिसाब से ही डिसाइड होने वाला है कि आपकी छुट्टी 6 तारीख को होने वाली है या फिर 7 तारीख को। अब देखिए, जन्माष्टमी का पर्व बस कुछ ही क्षण दूर रह चुका है, तो Nationspeaks भी आपको जन्माष्टमी के पर्व की हार्दिक बधाइयां देता है।